नमस्कार स्वागत आपका न्यूस जोर्ल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुन त्यागी खबरों का रुप कर लेते हैं उत्राखंड के नए मुख्य मंतरी पुशकर सिंग धामी होंगे देरदून में शरनिवार को हुई बीजिपी की विधायक दल की बैचक में ये फैसला लिया गया है बता दें तीरज सिंग रावत के मुख्य मंतरी पत से स्तीफा देने के बाद कई नाम इस पत के लिए रेस में आगया रहे थे जिनको पीछे करते हुए पुशकर सिंग धामी ने बाजी मार ली है पुशकर सिंग धामी आज सीम पत की शपत लेंगे विधायक धल की बैठक में नाम के एलान होने के बाद ही पुशकर सिंग धामी ने राजेपाल बेबी रानी मौरे के सामने दावा पेश किया अब आज शपत ग्रेंट समारो हुगा पहले कयास लगाए जा रहे थे कि धामी शनिवार को ही मुख्य मंत्री पत की शपत लेनी चारही है लेकिन सूत्रों के मताबिक वो शनिवार को शपत नहीं लेना चाहते थे कल बीजेपी के सबी विधायकों की दोपैर तीन बज़े बैठक बुलाए गई थी दिल्ली से पार्टी आलकमान निम्बत और प्रिय विक्षक केंड्रीय मंत्री नरेंद सिंग तोमत को धेरदून भीजा था पुशकर सिंग धामी के नाम की घुशना होते ही पिछले कई दिनों से राज्जे में चल रहा सियासी संकट भी अब खतम हो गया है ये संकट उस समय शुरूर हुआ था जब केंड्रीय नितरतु ने राज्जे के पूर्व मुख्य मंत्री तीरे सिंग रावत को दिल्ली तलब किया था राजिस्तान कॉंग्रेस में चल रहे सियासी घहमासान के बीच घहलोत और पाइलेट खेमे में सुलह के आसार अब नज़त आने लगे हैं इस सीफ़ा दे चुके पाइलेट समर्थक विधायक हिमा राम चौदरी का इस सीफ़ा नामन्जूर कर दिया गया है हाला के इसकी अधिकारे घोशना नहीं हुई है लेकिन सीफ़े पर पैसला लेने के बज़ाए उन्हें विधानसवा के राज़किया उपकर्म समीती का सभापती बना दिया गया है विधानसवा समीतियों में पाइलट खेमे के विधायकों को एहम जिम्मदारियां दी गई हैं खासतोर पर राज़किया उपकर्म समीती का सभापती की जिम्मदारी स्थीफ़े की पेशकर कर चुके विधायक हेमा राम चौदरी को सौपी गई है यानि इन समीतियों के जरिये पाइलट कैम्प के नेताओं को एड़िस्ट करने के साथ साथ हेमा राम चौदरी स्थीफ़ा प्रक्रण का भी पटाशेप कर दिया गया है विधानसवा द्याक्चो सीपी जोशिष ने ही हेमा राम को एहम समीति का सभवपती बनाया है जिसका सीधा मतलब है कि उनका स्थीफ़ा मन्जूर नहीं किया गया है राफेल लड़ाको विवमान सौदा मामला एक बार फिर से अब चर्चा में आ गया है राफेल सौदे को लेकर जाश के लिए फ्रांस में एक जच की नियुक्ती कर ली गई है इसके बाद अब भारत की सियासत भी गर्मा गई है फ्रांस ने न्यायक जांच शुरू की जिसके बाद कॉंग्रेस फाजी ने राफेल सौदे की जेपीसी जांच की मांग कर दी है इस बीच राहूल गांधी ने बीजेपी साका परतंच करस्ते हुए कहा कि चोर की दाड़ी राफेल स्कैम कॉंग्रेस प्रवक्तार रंडीप सुर्चेवाला ने राफेल सौदे को लेकर कहा कि फ्रांस जुआरा न्यायक जांच के आदेश देने के बाद राहूल गांधी की बात सही साबित हुई हम राफेल खरीद की जेपीसी जांच की मांग करते हैं प्रदान मंत्री को बताना चाहिए कि उनकी साका फ्रांस जांच के आलोक में जेपीसी जांच की अनुमती कब देगी देली पुलिस के कई अफसरों ने वीरता के लिए राश्टपती पुलिस पदक का अनुरोध पत्र भेजा है इन अफसरों में नौर्थ ईस्ट देली के पुल्वर डीसीपी वेद प्रकाश सूर्य भी शामिल है डीसीपी वेद प्रकाश सूर्य ने ये कहते हुए गलेंटरी पुरुसका का अनुरोध किया है जिसमें डीसीपी वेद प्रकाश सूर्य को भी उनके साथ देखा गया था इसी दोरान कपल मिश्रा ने एक विवादर भाशन भी दिया था दिली दंगों के दोरान वेद प्रकाश सूर्य नौर्थ ईस्ट दिली के डीसीपी थे इसके इसी अलाके में सबसे ज्यादा दंगे भड़के थे पैटरोल डीजल दोनों ही इर्दिनों पर महगाई की मार जारी है तेल कमपनियों ने आज फिर पैटरोल और डीजल के दामों में बढ़ोत रिक की है बता दें सकारी तील कंपनियों ने घरेलू बाजार में आज दिली में पैटरोल की कीमत में 35 पैसे प्रतिलीटर जबकि डीजल के दाम में 18 पैसे प्रतिलीटर का इजाफा किया है दिली के बाजार में पैट्रोल 99.5 एक रुपे प्रती लीटर पर पहुंच गया है जबकि डीजल 18 पैसे महंगा होने के साथ ही 89.3 रुपे प्रती लीटर बिक रहा है बता दें के विदेशी मुद्रा दरों के साथ अंतर राश्ट्रिय बाजार में क्रूज की कीमत के अधार पर पैट्रोल और डीजल की कीमत प्रती दिन अपडेट की जाती है आईल मारकेटिंग कमपनिया कीमतों की समिक्षा के बाद रोस पेट्रोल और डीजल के दम ते करती है इंडियन और भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम तेल कमपनियां हर दिन सुबा कई शहरों की पेट्रोल और डिजल की कीमतों की जानकारी अपडेट करती है भारती महिला टीम ने तीसे वंडे मैच में इंग्लाइंड को चार विकेट से हरा कर तीम मैचों की सीरीज में सांतवना जीत दर्ज की है कप्तान मिताली राज की 75 रनों की नाबाद पारी और आखरी ओवरों में छटे विकेट के लिए हर फण मौला स्नेर राणा के 750 रनों की साज़ोदारी के दम पर भारत को ये जीत मिली इंग्लाइंड की महिला टीम ने श्रुवाती दो मैच जीत कर सीरीज में पहले ही दो स्चूडने से अजय बढ़त कायम कर ली थी बारिश की वज़ा से 47-47 ओवर के मैच में इंग्लाइंड की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए पारी की आखरी गेंद पर 219 रन पर सिमत गई भारत ने 46 रन तीन ओवरों में च्छे विकेट के नुकसान पर लक्षे हासिल कर लिया प्लियर आफ दा मैच मिताली ने चौका लगा का भारत को शानदार जीत दिलाई उन्होंने 86 गेंद की नाबाद पारी में आठ चौके लगाए दिली एंसीयर में लगातार दूसे दिन जोरदार बारिश हुई बारिश से लोगों को लू औब भीशण गर्मी से राहत मिल गई है बता दे दिली में आज भी खलकी बारिश की संभावना है मौसम विभाग में पहले ही अंदास जुताय था कि 2-4 जुलाई के बीच तेज प्री मौनसून बारिश होगी 7-10 जुलाई तक मौनसून के पहुँचने की संभावना है आज अधिक्तम और निन्टन तापमान 44 डिग्रीज से कम और 24 डिग्री से के आसपास रहने का लुमान है वहीं राज़सान पंजब और खरियाना में अभी भी पाराध चढ़ रहा है राज़सान के करॉली में दिन में अधिकतन तापमान 42 दशवलव एक डिग्री सेलसियस दर्श किया गया है वहीं पंजाब के भटिंडा में तापमान 42 डिग्री सेलसियस तक पहुँच गया है मौसर विभाग ने बताया कि उत्तर भारत के मैदानी और परवती अलाकों में लू का असर कम हो गया है और अगामी पांच दिन में लू चलने की पूरी कोई भी संभाबना नहीं है आने वाले पांच दिनों में तापमान में 3 से 4 डिग्री सेलसियस की गिरावच आने की संभाबना है इस बुलेटिन में फिला के लिए इतना है लेकिन देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से आप जुड़े रहने के लिए देखते रहें नीस होड़ीं किया